नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अभी अभी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा एक नोटिस जारी की गई है, जिसके अंतर्गत आयोग ने यह बताया है कि अगस्त माह में आने वाले संभावित विज्ञापन कौन-कौन से हैं और उनका पदवार विवरण के बारे में भी जानकारी दी गई है, जिसमें बेसिकली आपके ये सभी नोटिफिकेशंस आपके आने की संभावना यहाँ पर बनती है, जिसमें सहायक नगर नियोजक, स्टाफ नर्स, ये सभी विज्ञापन है जिनके बारे में स्पष्ट तौर पर यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगस्त माह में ये सभी आएंगे। इससे नोटिस, वैसे तो ये जो भी नोटिस है ये आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में दे दी जाएगी, उसको आप आराम से भी पढ़ सकते हैं। लेकिन इस नोटिस की जो मूलभूत दो बातें हैं हम लोगों के समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा के लिए जो जरूरी बातें हैं वो समझने लायक है। सबसे पहली बात कि यहां पर लिखा हुआ है अगस्त माह के द्वितीय सप्ताह में, मतलब अगस्त में जिन भी पदों के विज्ञापन आने की संभावना है उसकी जानकारी यहां पर दी गई है। इससे एक अर्थ यह समझा जा सकता है कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी की परीक्षा का विज्ञापन अभी लगभग अगस्त माह में आने का रास्ता थोड़ा सा मुश्किल दिख रहा है। जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा था कि अभी इसमें एक पेच वो बचा हुआ है, इस वजह से शायद ये इतनी जल्दी अभी इसके आने की संभावना नहीं दिख रही है। हो सकता है इसमें एक माह और लग जाए। और जैसे ही हम लोग ऐसा कहते हैं तो फिर कुछ लोग उसमें ये कहेंगे कि वैकेंसी ही नहीं आएगी, अगले साल आएगी। तो उनके भी भ्रांतियों को दूर करने के लिए आयोग ने स्पष्ट कर दिया है। आप देखिए महत्वपूर्ण नोट में उन लोगों ने लिख दिया है कि उपर्युक्त पदों के विज्ञापन के अतिरिक्त भविष्य में आयोग द्वारा अन्य पदों के विज्ञापन यथा सम्मिलित राज्य कृषि सेवा परीक्षा, अपर निजी सचिव परीक्षा, अपर निजी सचिव यानी एपीएस की एक बहुप्रतीक्षित लंबित वैकेंसी, वह भी आने की संभावना है जो अभी जल्द ही आयोग द्वारा जारी की जाएगी। उसके अलावा समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा ये संभावित हैं। ठीक है, तो आयोग खुद ही से ये मान रहा है कि ये वैकेंसीज अपकमिंग हैं। ठीक है, और ऐसे में जो कुछ लोग ये कहते हैं कि ये इस साल नहीं आएगी, ये बिल्कुल फर्जी बात है। आप ये मान के चलिए कि ये वैकेंसी इस साल तो आनी तय है, एग्जाम आपका वो नवंबर और दिसंबर में ही होना तय है। और जैसा कि हम लोगों ने notification आने के बारे में ये कहा था कि संभव है कि थोड़ा देरी हो जाए, परंतु एग्जाम आपका लगभग नवंबर दिसंबर में वो आप तय मानिए। ठीक है, और उसी प्रकार से यहां पर आप देखेंगे कि जानकारी दी गई है। एक अतिरिक्त जानकारी आप लोगों के लिए यह भी हितार्थ दी गई है कि आप लोग ओटीआर प्रक्रिया को पूर्ण कर लीजिए। ठीक है, ओटीआर के बारे में मैंने पहले भी आपसे कहा था, वन टाइम रजिस्ट्रेशन ये आप पूर्ण कर लीजिए, तभी आप आरओ का फॉर्म भर पाएंगे। और अभी से यदि आप पूर्ण कर लेंगे तो उस समय में जो साइट हैंग होने वाली दिक्कत ये सभी रहती है, उन परेशानियों से आप बच सकेंगे।
तो इस नोटिस का हम लोगों के लिए यही उपयोग है, जिसमें दो महत्वपूर्ण बातें हम लोग समझ सकते हैं, दो इसके निहितार्थ समीक्षा अधिकारी परीक्षा के लिहाज से हो सकते हैं। उसके अतिरिक्त देखिए, समीक्षा अधिकारी परीक्षा आपकी अगर नवंबर दिसंबर में होना संभावित है तो ऐसे में आप ये मान के चलिए कि इस समय आपको पूरा का पूरा टाइम अपने प्रीलिम्स एग्जाम में ही देना शुरू कर देना चाहिए यदि आप फ्रेशर हैं, और यदि आप थोड़ा सा वेटरन हैं तो वेटरन के तौर पर आप लगभग 80% टाइम अपना प्रीलिम्स के लिए दीजिए और 20% टाइम मेंस के लिए भी दे सकते हैं, क्योंकि जो लोग भी इसमें पहले मान लीजिए प्री की परीक्षा उत्तीर्ण कर चुके हैं उन सभी लोगों के लिए वो चाहे तो आ, मतलब उन लोग को एक से दो महीने ही लगेंगे इसके प्री को तैयार करने में, तो बहुत ज्यादा आ, हम लोगों को मतलब एक ये ऐसा रेशियो समझने की आवश्यकता है, पहली बात। और इसके साथ साथ इस बार का जो समीक्षा अधिकारी परीक्षा है वो अपने आप में एक विशिष्ट होने वाली है। उसका कारण अगर आप समझिए तो उसके दो महत्वपूर्ण कारण है। पहली बात तो ये कि यहाँ पर यूपीएससी की जो इस बार परीक्षा हुई है उसका जो लेवल आया है वो अब तक का टफेस्ट एग्जाम बोला जा रहा है। उसके साथ साथ वहां से तो कई लोग आ, मतलब असफलता उनको हाथ लगी है तो वो लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ रुख करेंगे ही, लेकिन उसके साथ ही साथ जो लोग यूपीपीएससी के एग्जाम्स की तैयारी करते हैं उनको भी इस बार के प्री परीक्षा में कईयों को निराशा हाथ लगी है, क्योंकि इस बार का प्री रिजल्ट भी अपने आप में काफी कठिन टाइप का आया है, उसमें भी कई लोगों का चयन नहीं हो पाया है। तो ऐसे में आरओ की तरफ सभी का, चूंकि आरओ वैसे भी हर साल नहीं आती है तो ऐसे में लगभग दो तीन सालों में आती है, इस वजह से आरओ के प्रति आकर्षण बढ़ जाता है। बिना किसी इंटरव्यू के गस्टेड ऑफिसर की पोस्ट है तो इस वजह से भी आकर्षण बढ़ना लाजमी है। तो इस कारण से आप लोगों को इसकी एक बेहतरीन तैयारी के लिए, डेडिकेटेड वे में तैयारी के लिए समर्पित तरीके से हम लोग अपने तमाम बैचेस चला रहे हैं, जिसमें जीएस की बैच चल रही है, जिसमें जीएस का पूरा प्री कम मेंस की तैयारी कराई जा रही है। उसके अलावा हिंदी का चल रहा है, जिसमें हिंदी की प्री कम मेंस की तैयारी, निबंध का चल रहा है जिसमें ऐसे लिखना, उसका प्रैक्टिस करना, इवैल्यूएशन करना, वो कराया जा रहा है। उसके अतिरिक्त सेक्शनल टेस्ट सीरीज चल रही है, जिसमें सेक्शनल टेस्ट सीरीज में सेक्शनल टेस्ट तो होंगे ही, लेकिन उसके साथ फुल लेंथ टेस्ट भी आपको कई सारे मिलेंगे। तो ये सभी चीजें हमारे ऐप पर चल रही हैं। इसके अलावा भी कई सारी चीजें हम लोगों के इनिशिएटिव, हम लोग के प्लान में शामिल हैं, जो कि इसी हफ्ते से आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। हम लोग कई सारी बेहतरीन चीजें फ्री इनिशिएटिव के तौर पर अपने यूट्यूब चैनल पर ला रहे हैं। उसके अलावा अपने ऐप पर भी हम लोग कई सारी सुविधाएं प्रोवाइड करेंगे, खास तौर पर जो आर ओ ए आर ओ के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। जहां तक रही बात एपीएस की तैयारी के लिए, तो इसके संबंध में भी हम लोग अपना अपकमिंग हमारा प्रोजेक्ट है कि एपीएस के बारे में भी हम लोग समग्र पाठ्यक्रम उसके समझाते हुए और उसकी सारी चीजों को डिटेल में आप लोगों के साथ साझा करेंगे। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।